मैं संदीप कुमार आपके अपने YouTube चैनल krishi kisaan में स्वागत करता हूँ। आज हम पहुँचे हैं बुग्गावाला, जो हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और बिहारीगढ़ बिहारीगढ़ से करीब चार से पाँच किलोमीटर दूर होगा। ये बुग्गावाला एक स्थान है। यहाँ पे हम बात करेंगे भूपेंद्र सिंह रावत जी से, जो कंपोस्ट बनाने की समय तैयारी कर रहे हैं। और आपके लिए एक बात और मैं बताता हूँ कि ये इनका एसी प्लांट है। तो एसी प्लांट में कैसे मशरूम लगाई जाती है, कैसे उगती है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल जानेंगे। और ये भी हम लोग जानेंगे कि जो दो मेथड होते हैं, लॉन्ग और शॉर्ट मेथड। तो लॉन्ग मेथड तो आप लोगों को पता ही है मेरे चैनल पे। दूसरा शॉर्ट मेथड से हम कैसे कंपोस्ट बनाते हैं, उसके लिए हम आज भूपेंद्र सिंह रावत जी से बात करेंगे। तो भूपेंद्र सिंह जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। थोड़ा अपना छोटा सा परिचय एक।
मेरा नाम भूपेंद्र सिंह रावत है और मैं रिखणीखाल ब्लॉक से ताल्लुक़ रखता हूँ। ये जो मेरा प्लांट है ये बिहारीगढ़ से बुधवा शहीद क्षेत्र में पड़ता है, बुधवा बुग्गावाला के बुध बुधवा शहीद ग्राम में।
अब हम ये जानना चाहते हैं कि जो हमारा ये कंपोस्ट, आप देख भी रहे होंगे, ये कंपोस्ट बन रहा है। अभी तो हमें खैर ये नहीं मालूम है ये कितने दिन हो गए हैं। इसकी थोड़ी सी डिटेल की कैसे इसकी शुरुआत होती है, छोटा जो इसमें मेटेरियल लगता है वो क्या-क्या मेटेरियल इसमें यूज़ होता है।
सबसे पहले जो भूसे की प्रक्रिया है, पहले भूसे को एक फीट फैलाने के बाद भिगाया जाता है। भिगाने के दो दिन बाद जी जी
अच्छा, इसमें भूपेंद्र जी, जो आपने भूसा लिया हुआ है, इसका जो रो है वो कितना होगा किलो? मतलब कि जो सिर्फ भूसा भूसा है, कितने किलो आपने लिया होगा?
ये भूसा मेरा जो है बारह टन है। ठीक है जी।
बारह टन। तो जब बारह टन में आपने जो और मटेरियल हैं, आपने क्या-क्या लिए होंगे इसमें?
बारह टन में इसमें जो है मटेरियल मैंने चोकर हो गया, जैसे यूरिया हो गया, अमोनियम सल्फेट हो गया, मुर्गी की बीट वगैरह और पोटास, ये इसमें डाला जाता है।
ठीक है।
जी।
तो उसके बाद जो आगे की प्रक्रिया है इसको भिगोने की, कि आप पहले दिन भिगोते हैं या चौथ जैसे पलटाई लगती है, उस तरीके से कितने कितने दिन में पलटाई लगती होंगी इसकी?
जो सबसे पहली प्रक्रिया है भिगाने की। भिगाने के प्रक्रिया हमारी दो दिन चलती है। हम इसको भूसे को दो दिन भिगाते हैं ताकि ये अच्छी तरह से पानी पी ले। उसके बाद हम इसमें अपना ये जो चोकर है, बीट है, ये सब मिलाई जाती है। फिर इसको हम जो है पलटाई करते हैं, कटिंग करते हैं मतलब, और कटिंग करने के बाद अच्छी तरह मिक्स किया जाता है, चाहे जेसीबी के द्वारा करें चाहे मज़दूरों के द्वारा की जाए। उसके बाद हम इसको हमारा जो फर्स्ट बंकर है उसमें डाला जाता है। जो हमारा फर्स्ट बंकर है उसके अंदर डाला जाता है।
ये जो तीन बंकर,
हाँ, तीन है, ये फर्स्ट है, ये सेकंड, ये थर्ड। तो फर्स्ट में डाला जाता है पहले दिन, और फर्स्ट में डालने के बाद इसको दो दिन छोड़ा जाता है। वहाँ पर ऑटोमेटिक मशीन लगा रखी है जो तीन मिनट चलने के बाद दस मिनट बंद रहती है।
वो जो ये सेकंड बंकर
सेकंड बंकर में जब दो दिन यहाँ पर हमारी खाद रहेगी, उसके बाद वो सेकंड फेज इसमें जाएगी, सेकंड बंकर में। इसी तरह तीसरी प्रक्रिया फिर वही है कि फिर दो दिन बाद तीसरे बंकर में जाएगी।
जैसे जैसे ये आपके ने जो आपने बताया कि मशीनें लगी हुई हैं, वो हम देख सकते हैं मशीनें कहाँ पे हैं। ये देखिए, ये आप देख रहे होंगे, ये मशीनें लगी हुई हैं, तीन मोटर लगी हुई है। कितने ये हॉर्स पावर की एक मोटर होंगी?
ये हमारी है तीन हॉर्स पावर की।
तीन हॉर्स पावर की एक, यानी एक बंकर के लिए एक मोटर है हमारे पास, जो टाइमिंग से चलती हैं।
जी, एक मोटर। हाँ हाँ, एक बंकर टाइमिंग से चलेंगी ये।
ओके, ठीक है।
जी।
और इस बंकर के बाद जो अगली प्रक्रिया है वो क्या है?
जब तीसरे बंकर से खाद निकली जाए निकाली जाएगी तो ये है हमारी टनल।
वो जो आपने देखे हैं उधर तीन, वो हमारे बंकर हैं। उसके बाद जो प्रक्रिया होती है जो वहाँ पे रखी जाती है वो करीब आठ से दस दिन रखे जाते हैं। और जो ये हमारी टनल है, यहाँ पे करीब एक हफ्ता हमारा होता है जहाँ पे पूरा कंपोस्ट हमारा तैयार हो जाता है। आप देख भी सकते हैं कि जो इसमें आप ये दो देख रहे होंगे बड़े-बड़े, इसमें एक क्या करता है, ये तो जो अंदर की गर्मी है वो बाहर निकालता है, और जो दूसरा ऊपर वाला है जो आ, कुछ सिल्वर टाइप में ग्रे कलर में है, वो क्या करता है कि अंदर की गर्मी को सर्कुलेट करता है, ताकि अंदर का टेम्परेचर ज़्यादा भी ना रहे। जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है, मेरे ख्याल से अप्रोक्सीली करीब 24 से 26 डिग्री का रिक्वायरमेंट रहता होगा अंदर जो टेम्परेचर। अब हम रावत जी से जानना चाहेंगे कि जो ये टनल है, टनल में जब कंपोस्ट आता है तो इसकी क्या प्रक्रिया है, क्यों इसमें रखा जाता है?
ये जो टनल है इसमें सात दिन की प्रक्रिया होती है ताकि जो है हमारे बैक्टीरिया और इसकी खाद की अच्छी तरह से कंडीशनिंग हो जाए।
कितने टेम्परेचर पे?
टेम्परेचर हमें इसमें देना होता है साठ डिग्री तक, फिफ्टी सेवन से लेके साठ डिग्री तक।
और कितने दिन और कितने दिन मेंटेन करना होता है टेम्परेचर ये?
इसमें जो खाद में जो बैक्टीरिया मारने की प्रक्रिया होती है वो हम छः से आठ घंटे तक करते हैं।
डेली।
डेली नहीं, एक बार शुरू में जैसे पहले तो आपने जब इसमें खाद डालते हैं तो खाद डालने के बाद इसके टेम्परेचर अपने आप ही पैंतालीस से ऊपर होना चाहिए, तब हम इसको मशीन को चलाते हैं। मशीन चलाने के बाद जो है इसका टेम्परेचर हम 57 से लेके 60 के बीच में ले जाते हैं ताकि इसके बैक्टीरिया मर सकें।
अच्छा, इसके लिए मशीनें भी इसके लिए मशीनें भी लगी होंगी।
बिल्कुल।
हाँ, देख सकते हैं उनको।
हाँ, ये मशीनें लगी हुई हैं, देखिए, जो सात दिन कंटिन्यू चलते रहते हैं।
ठीक है, तो रूम देखते हैं, जिस रूम में हम कंपोस्ट तैयार होने के बाद बैग में भरने के बाद हम जिन रूम में कंपोस्ट रखते हैं तो वो रूम हम आपको दिखाते हैं। ये इस तरह से रूम होते हैं। इन्होंने ये लोहे का बनाया हुआ है। कुछ लोग थोड़ा कम बजट को लेके उसके बना लेते हैं बांस वगैरह के, लेकिन ये लोहे की रैक बनाई हुई है। तो रावत जी से जानते हैं कि ये कितना बड़ा रूम होगा और ये इस रूम में कितने बैग हम ले सकते हैं।
ये जो मेरा रूम है अट्ठारह बाई पैंतीस का है और इसमें इसकी कैपेसिटी है चौदह सौ बैग की।
चौदह सौ बैग।
जी।
और इसमें ये कितने बेड हैं, जैसे हम नीचे से गिन रहे हैं, और एक बेड की जो चौड़ाई होगी वो कितनी होगी?
इसमें सात बेड हैं।
ये और ये
एक बैग की जो ऊंचाई होती है एक दूसरे से दो फुट की होती है वो।
दो फुट की, दो दो सवा दो फुट की।
जी जी।
और ये जो चौड़ाई में कितने बैग आ जाते होंगे?
चौड़ाई में इसकी जो चौड़ाई ली जाती है वो होती है पाँच फुट।
पाँच फीट।
हाँ,
ओके, तो जो इसकी हाइट है वो करीब दो फुट है और चौड़ाई आपकी पाँच फुट है।
पाँच फुट है। जी जी।
ये एसी रूम है।
ये एसी रूम है।
तो रहे हैं एसी यूनिट के लिए ये लगा हुआ है अब इनका एसी पैनल ऊपर, कंप्रेसर इनके बाहर लगे हुए, क्या बोलते हैं इसको?
ए ए एच यू
AHU। ये क्या काम करते हैं, जो बाहर से ठंडी हवा, जो मतलब की जो कंप्रेसर जो ठंडी हवा अंदर सर्कुलेट करता है ठंडा रखने के लिए, जैसे कि टेम्परेचर इसको मेंटेन करने के लिए 16 डिग्री से नीचे है ना, 16 डिग्री से नीचे हमेशा टेम्परेचर इसका रहना चाहिए।
सोलह डिग्री।
और एक चीज़ और थोड़ा सा मैं आपको बता दूं हल्का सा, ये जो ये आप जो पॉलीथीन देख रहे हैं ना, ये अभी फ़िलहाल ऐसे रखी हुई है। ये क्या होएगी कि ये पॉलीथीन सामने वाली दीवार पे, सामने वाली दीवार पे लग जाएगी उधर, तो जो इसकी ठंडी हवा है वो ऐसे पूरे में सर्कुलेट होगी। इसके नीचे थोड़े छेद खोले हुए छेद खुले हुए हैं, जिससे पूरे इसमें आपका क्या बोलते हैं ठंडा सर्कुलेट हवा हो जाएगी, है ना। अच्छा, अब हम रावत जी से ये जानना चाहेंगे कि इनकी थोड़ी सी हिस्ट्री की जर्नी जिसे बोलते हैं कि जैसे हमारे किसान भाई हैं वो लगाना चाहते हैं लेकिन किसी बात को लेके डरते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हम लगा लें मशरूम बिके ना, ठीक है। तो उसी बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे भूपिंदर सिंह रावत जी से कि इन्होंने इसकी शुरुआत कब की थी। तो रावत जी थोड़ा सा हमें ये बताइए कि आपने जब इसकी शुरुआत की थी तो कितने बैग से और कितनी आपकी पूंजी लगी होगी?
एक्चुअली में जब मैंने इसकी शुरुआत की थी तब मैंने एक हज़ार बैग से इसकी शुरुआत की थी। वो भी मैंने झोपड़ी में लगा के ट्राई करने के लिए कि भाई कैसे पैदा होती है, क्योंकि जानकारी उस समय मुझे भी नहीं थी। तो मैंने एक हज़ार बैग से अपनी जो है शुरुआत की थी और उसके बाद ही मैंने ये प्लांट लगाने का निर्णय लिया था।
तो उसमें जब आपने एक हज़ार बैग से शुरुआत की थी तो कितना आपका पैसा उसमें लग गया होगा?
उस समय लगभग मेरा एक लाख तीस हज़ार रुपये लगे थे, जिसमें कि मैंने जो बैग थे वो परचेज़ किए थे बाहर से और बाकी झोपड़ी का खर्चा था।
तो एवरेज कितने की वो बिकी होगी?
उस समय तो खैर हमको जानकारी नहीं थी इतनी, फिर भी ये मान के चलो कि हमें उसमें पचास हज़ार रुपये समथिंग बच गए थे।
अच्छा, वैसे पचास हज़ार काफ़ी होता है, क्योंकि अगर फर्स्ट टाइम किसान लगा रहा है तो अगर वो पचास हज़ार के अगर मेरे हिसाब से वो नो प्रॉफिट नो लॉस में भी रहे तो मेरे ख्याल से बचत है, क्योंकि जो उन्होंने जो इसका लगाने के बांस बल्ली, क्योंकि वो दोबारा इन्वेस्टमेंट नहीं होगा।
जी।
लेकिन बड़ी खुशी की बात है कि ये पहली बार में लगा के सफल हुए। तो थोड़ा सा आपने बताया कि पाँच छः साल पहले, छः साल पहले, और जो अभी आपका जो ये तैयार है मीन्स कि जो आप कर रहे हैं वो कितने बड़े लेवल पे आप कर रहे हैं और कहाँ कहाँ आप सप्लाई कर रहे हैं?
छः साल लगभग। अभी हमारा जो है कंपोस्ट पे ज़्यादा सीजन में रहता है। मशरूम हम ये जो हमारे दो बैग हैं सर सीजन में ही लगा रहे हैं, क्योंकि हमारे पे थोड़ा जो है समय की आ, समय नहीं है, हम दूसरे काम भी करते हैं, इसीलिए हम मशरूम केवल सीज़न में पैदा कर रहे हैं। बाकी अगर आदमी एसी प्लांट में मशरूम लगाए तो ज़्यादा प्रॉफिट है। जी।
रावत जी का कहने का मतलब है कि एसी प्लांट, AC plant देखिए एक बहुत बढ़िया एक सिंपल तरीका क्या है, या सिंपल तरीका कहिए या एक जो चीज़ें ऑफ सीजन में आती है वो महंगी होती हैं, है ना।
बिल्कुल।
गर्मी में मशरूम मेरे ख्याल से दो सौ रुपये से लेके तीन सौ, चार सौ इन तक भी चली जाती है, ठीक है।
बिल्कुल ज़्यादा। जी।
सीजन में वही सौ रुपये होती है। तो यदि आपकी ऑफ सीजन में ढाई सौ, तीन सौ भी जा रही है तब भी I think double का तो मार्जिन हमारे पास आ ही जाएगा। अच्छा रावत जी, यदि आपसे कोई रेडीमेड कंपोस्ट लेना चाहे तो क्या रेट पड़ेगा और उसको पहुंचाने का साधन, इसका थोड़ा बताइए।
जी। अगर हमसे कोई कंपोस्ट ख़रीदना चाहता है तो हमारा एक बैग प्लस केसिंग स्पॉन वगैरह सब डाल के सौ रुपये का पड़ता है।
सौ रुपये।
बिल्कुल। और बैग हमारा नौ प्लस वन का होगा, जिसमें एक किलो केसिंग और नौ किलो हमारी कंपोस्ट मिलेगी।
और जैसे अब सीज़न चल रहा है तो कितना मशरूम निकल सकता है?
देखो, मशरूम के लिए तो सबसे पहली बात यह है कि जो मशरूम लगा रहा है उसको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, समय समय पर पानी देना, हवा देना, तो काफ़ी प्रॉफिट ले सकता है अगर वो सही तरीके से उसमें काम करे।
तो कहने का मतलब ये है कि लॉस वाला बिजनेस नहीं है, प्रॉफिट वाला बिजनेस है, ठीक है। यदि कोई एसी प्लांट लगाना चाहे तो उसके लिए क्या आप हेल्प करेंगे?
अगर वो कोई भी व्यक्ति एक कमरा, दो कमरे या बड़ा प्लांट लगाना चाहता है तो हमसे संपर्क कर सकता है, क्योंकि हमारा ठेकेदारी का भी काम है और हम स्ट्रक्चर वगैरह भी बना के देते हैं, चाहे झोपड़ी से संबंधित हो, चाहे जो है एसी से संबंधित हो।
ठीक है। तो रावत जी, हम आपसे आपका नंबर जानना चाहेंगे अपने दर्शकों के लिए।
जी। हाँ, मेरा नंबर है eight nine two three double seven three zero six seven. जी।
एक बार दोबारा रिपीट कर दीजिए।
हाँ, मेरा नंबर है eight nine two three double seven three zero six seven.
अब रावत जी से हम थोड़ा आ, लागत को लेके बात करते हैं कि एक बैग में कितनी लागत आ जाती होगी, या ये मान के चले कि अगर हम एक हज़ार बैग लगाते हैं तो एक हज़ार बैग की कितनी कॉस्टिंग पड़ेगी और अगर हम इसको सेल करें तो वो कितने तक का जाता होगा। तो भूपेंद्र जी ये बताइए कि अगर हम एक एक हज़ार बैग से शुरुआत करें तो एक बैग में कितना कंपोस्ट आता होगा और एक हज़ार बैग या एक बैग की जो लागत है वो कितनी आती होगी बीज सहित और केसिंग सहित।
हमारे बैग की जो कीमत है, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, एक बैग की कीमत हमारी सौ रुपये है, ठीक है ना। बाकी जो गाड़ी वगैरह का किराया है वो किसान भाइयों को ही देना पड़ता है, क्योंकि किसी की कितनी दूरी है, कितनी दूर जाना है, उसी के हिसाब से। बाकी अगर मान लो झोपड़ी के साथ हज़ार बैग का खर्चा तकरीबन माना जाए, वैसे तो किसान लोग खुद ही अपना झोपड़ी वगैरह बना लेते हैं, पर अगर वो किसी से बनवाते भी हैं तो तकरीबन ये मान के चलो कि हज़ार बैग की झोपड़ी का खर्चा चालीस हज़ार रुपये करीब बांस समेत आता है।
रावत जी ने जैसे हमें बताया कि एक चालीस हज़ार रुपये में आपकी झोंपड़ी और प्लस उसमें जो लगने वाला मटेरियल है जैसे बांस वगैरह हुए, उसका जो खर्चा है चालीस हज़ार रुपये आ जाता है।
चालीस हज़ार रुपये बांस वगैरह का खर्चा आता है, मतलब बांस वगैरह झोपड़ी वगैरह का।
हाँ, और उसमें हाँ, और वो करीब आपकी बीस बाई चालीस फुट की होती है और बीस बाई चालीस फीट में हमारे एक हज़ार बैग आ जाते हैं।
जी, बीस बाई चालीस, एक हज़ार,
तो एक हज़ार की बैग की जो कॉस्टिंग है वो करीब रावत जी ने बताया सौ रुपये,
बिल्कुल जी,
ठीक है, जिसमें आपका nine plus one, nine plus का मतलब नाइन के जी तो उसमें हमारा कंपोस्ट होगा, एक के जी उसमें केसिंग मिट्टी होगी, प्लस उसमें स्पॉन मिला होगा, ठीक है।
बिल्कुल।
अब बात करते हैं इसकी थोड़ी प्रॉफिट की। तो अगर हम एक किसान भाई जो हमारे सीजन में लगाते हैं, जैसे कि नवंबर से फरवरी तक, अगर हम इन चार पाँच महीनों का एवरेज लगा लें तो उसमें से जो मशरूम आप कितनी सजेस्ट करते हैं कि कितना एक बैग से कितना मशरूम निकलेगा?
अगर किसान भाई पंद्रह अक्टूबर के बाद अगर मशरूम लगाते हैं तो तीन से चार किलो मशरूम पैदा कर सकते हैं।
और उसकी वैल्यू मीन्स की एक किलो अगर मार्केट में जाती है तो एवरेज क्या आ जाएगा इन चार से पाँच महीनों का?
अगर अगर आप एवरेजन ये लगाएं कि अस्सी रुपये से एक सौ बीस के बीच का समथिंग सौ रुपये लगाया आपने, तो तीन के जी का तीन सौ रुपये आपको एक बैग से प्रॉफिट होता है।
ठीक है। अब जैसा रावत जी ने बताया कि झोंपड़ी का खर्चा हमारा चालीस हज़ार और एक हज़ार बैग का खर्चा जो उस झोंपड़ी में आ जाएंगे वो करीब आपका एक लाख रुपए हो जाएगा। जैसा रावत जी ने बताया आप तीन से चार किलो मशरूम आप उसमें ले सकते हैं। अगर हम तीन के जी का भी एवरेज ले लें और सौ रुपये का एवरेज ले लें तो बहुत मोटा मोटा आइडिया है तीन लाख रुपए की मशरूम सिर्फ एक हज़ार बैग से।
बिल्कुल।
और मेरे ख्याल से फरवरी तक वो दो बार उसको ले सकता है, यदि दो झोंपड़ी बना ले कि एक पहले तैयार कर ली और दूसरी में एक महीना बाद,
पंद्रह बीस दिन का गैप बना जी।
पंद्रह बीस दिन के बैग पे। तो अब ये मान के चलिए कि दो लाख, दो लाख दो झोपड़ी के, आ, वो क्या कहते हैं कंपोस्ट कैसिंग मिट्टी के साथ, अस्सी हज़ार रुपये झोंपड़ी के, तो दो लाख अस्सी हज़ार रुपये और प्रॉफिट करीब पाँच से छः लाख। तो पाँच से छः लाख प्रॉफिट नहीं है, पाँच से छः लाख रुपए आपके पास आएंगे। तो पाँच लाख में तो मैं ढाई लाख भी घटा दें तो आपके पास ढाई लाख रुपए बचते हैं मात्र छः महीनों में।
जी जी। बिल्कुल।
और मैं कहता हूँ यार आपने लेबर लगा के भी काम किया तो पचास साठ हज़ार रुपये ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर का खर्चा।
बिल्कुल।
इसी के साथ हम धन्यवाद करते हैं अपने भूपेंद्र सिंह रावत जी का, आज उन्होंने जो हमें आज यहाँ आने के लिए इनवाइट भी किया और हमें परमिशन भी। तो मैं आप देख सकते हैं प्लांट एक बार आप दोबारा देख सकते हैं कि इन्होंने काफ़ी बड़े एरिया में प्लांट लगाया हुआ। ये कितना एरिया होगा फिर भी?
ये हमारी ज़मीन है चार चार बीघा।
चार बीघा।
जी जी।
चार बीघा ज़मीन, चार बीघा ज़मीन I think बहुत बड़ी होती है mushroom प्लांट के लिए। लेकिन यदि आप ये बंकर बना रही हैं, टनल बना रही हैं, तो आपको इतना रिक्वायरमेंट तो आ ही जाएगा। तो इसी के साथ आज हम विदा लेते हैं भूपेंद्र सिंह रावत जी से, और बहुत बहुत शुक्रिया रावत जी हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए। धन्यवाद।